हेलो डियर स्टूडेंट, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मासिक आकलन नवंबर कक्षा आठवीं अंग्रेजी प्रोजेक्ट। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मासिक आकलन की जो भी अंग्रेजी पेपर आपका होने वाला है इंग्लिश का, तो उसके लिए हमने वीडियो डाल दिया, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में इस वीडियो में हम आपको इंग्लिश प्रोजेक्ट का आंसर बताएंगे और आपको एकदम राइट आंसर बताएंगे, जिसको लिखने के बाद आपको पूरे नंबर मिलेंगे। तो देखिए, अगर आप सभी सब्जेक्ट के प्रोजेक्ट कार्य के उत्तर जाते हैं तो जानना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो देखिए, क्वेश्चन क्या है आपका पाँच अंक के लिए है कि collect information about Chhattisgarh myna and write a paragraph about its unique features. तो देखिए, जो भी छत्तीसगढ़ मैना है यहाँ पे, ठीक है, तो उसके बारे में आपको एक पैराग्राफ लिखना है, जो भी वर्ड है ये, और उसके बारे में यूनिक फीचर्स आपको लिखने हैं। तो मैं आपको बताती हूँ आपको क्या क्या लाइनें लिखनी है। तो सबसे पहले आपको उसे जो है हील मैना भी कहते हैं, जो छत्तीसगढ़ के अंदर मैना पाई जाती है, और ये जो ये स्टेट बर्ड है, इसलिए इसके बारे में आपको प्रोजेक्ट वर्क दिया गया है। तो इसके बारे में आपको लिखना है कि हील मैना जो है official state of bird of Chhattisgarh, ठीक है। दी साइंटिफिक नेम इसका लिखना है, इसके बारे में आपको बातें बतानी है कि इसका साइंटिफिक नेम क्या है, ठीक है। उसके बाद देखिए, हील मैना जो है कैसी होती है उनके बारे में आपको लिखना है। Heel myna shiny jet black in colour, colour में कैसी होती है, with a clearly visible white patch on the wings, yellow bill and legs, ठीक है। उनका कलर आपको बताना है। साथ में आप फोटो भी देख लीजिए, अगर आप चाहे तो फोटो भी बना सकते हैं या फिर चिपका सकते हैं अगर आपके पास कोई पुरानी फ़ोटो रखी है तो, ठीक है, वरना कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है क्योंकि प्रोजेक्ट में कहानी गया है फ़ोटो के लिए, आप बस खाली लिख भी सकते हैं। तो उसके बारे में आपको सम यूनिक फीचर्स लिखने हैं, तो आप इन्हें पॉइंट बना के लिख देंगे तो इससे आपको प्रोजेक्ट जो है आपको पूरे नंबर मिलेंगे। तो पॉइंट में आपको लिखना है कि इसको हम क्या क्या कहते हैं। It is also known by the name Bastar myna in Chhattisgarh. इसको छत्तीसगढ़ में जो है बस्तर मैना के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद it is a great mimic and talker talker and much valued as a cage bird, ठीक है। उसके बाद third point, nesting season is from March to October, it lays two और three eggs. It mainly found in Dantewada, Bijapur, Jagdalpur, कहाँ कहाँ पे पाई जाती है, यानी कि अधिकतर ये फॉरेस्ट एरिया में पाई जाती है। तो स्टूडेंट, ये था आपका English project karya का आपके जो हमने आंसर बता दिया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोस के लिए, और सभी सब्जेक्ट का प्रोजेक्ट कार्य का जो भी उत्तर है हमने अपने चैनल पर अपलोड कर दिए हैं, सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं आने वाले सभी मासिक आकलन की वीडियो के लिए, पेपर के लिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए, प्रोजेक्ट कार्य के उत्तर के लिए। Thanks for watching.